Lalchi Rasoi में फूड लवर्स का स्वागत है। आज हम एक बहुत ही सिंपल थाली बना रहे हैं, जिसमें चावल, दाल, रायता, ये समर के हिसाब से थाली है, इसलिए बहुत ही मैं सिंपल रखी हूँ। भिंडी का भुंजिया, आलू का भुंजिया, आप इसे बिहार की थाली भी कह सकते हैं। बिहार का ये बहुत रोज़मर्रा का खाना है। आलू का चोखा, परवल का भरवा, बेसन वाले मिर्ची, रोटी, पापड़, सैलेड। इसमें ज़्यादा तेल मसाला का इस्तेमाल नहीं किया गया, इसलिए बहुत ही सिंपल थाली है। गर्मी के हिसाब से बहुत ही बेस्ट थाली है ये। और यहाँ पे मैंने धनिया पत्ती और लहसुन की चटनी। हम इसमें सबसे पहले सिंपल दाल बनाते हैं। यहाँ पर मैं मैं दाल गंज पे बना रही हूँ। दाल को धोकर मैं आधा घंटा फुला दी थी। इसमें जब फेना आ जाए तो इसका फेना निकाल लें और इसमें हम नमक और हल्दी डालकर पका लेंगे और बाद में इसमें हम छौंक लगाएंगे। मैं कुकर में दाल नहीं बनाती हूँ, मैं हमेशा इस तरह गंज में ही दाल बनाती हूँ, इसका टेस्ट अलग आता है। हम इसमें दो आलू डाल देंगे जो बाद में हम इसका चोखा बनाएंगे। इस तरह हम दाल पकने को रख देते हैं। इधर हम आलू का भुंजिया के लिए आलू काट लेते हैं। आलू को पहले इस तरह लंबे लंबे काटिए और फिर इस तरह आप इसे पतला पतला काटिए और पानी में रखिए, जिस जिससे इसके स्टार्च निकल जाएंगे तो आलू का भुंजिया अच्छा बनेगा। इस तरह मैंने सब आलू काट लिया है। अब हम भिंडी काट लेते हैं। हम यहाँ पर भिंडी का भुंजिया बनाएंगे। बिहार में सब सब्जियों का भुंजिया ज़्यादा बनता है। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। जब तेल अच्छी तरह गर्म हो जाए तो इसे फैला देंगे। इससे हमारे भुंजिया चिपकेंगे नहीं, अच्छी तरह फ्राई होंगे। इसमें हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे, कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे, कटी हुई प्याज डालेंगे। मैं बहुत ही सिंपल भिंडी का भुंजिया बना रही हूँ जो कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बनता है। और इसे कटी हुई भिंडी डालकर हम इसे फ्राई करेंगे। इसे आप ज़्यादा ढके ना, बीच में एक आध मिनट के लिए आप ढक सकते हैं। ज़्यादा ढकने से इसमें लिसलिसापन आ जाएगा। इसमें हम नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार और थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे और इसे हम लो फ्लेम में धीरे धीरे भूनेंगे। और इसे ढकना नहीं है, बहुत ही बीच में थोड़ा बहुत ढकेंगे, ज़्यादा नहीं। इस तरह भूनते भूनते हमारा भुंजिया तैयार हो गया। इस तरह भिंडी का भुंजिया रेडी है।
अब हम दाल हो गए हैं, दाल में हम छौंक लगाएँगे। इसके लिए हम तेल में लहसुन, लाल मिर्च, जीरा और कड़ी पत्ता डालेंगे और इसे हम दाल में छौंक लगा देंगे। मैं यहाँ सभी खाने को बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ। इस तरह हमारा दाल में छौंक लग गया है। अब हम आलू का चोखा बनाते हैं। इसके लिए थोड़ा सा सरसों तेल लेंगे। आलू का चोखा सरसों तेल में ही अच्छा लगता है। इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे, थोड़ी सी कटी हुई प्याज। आलू का चोखा कच्चा भी बनता है, पर मैं यहाँ भून कर बना रही हूँ। प्याज थोड़े हल्के गुलाबी हो जाए तो इसमें हम थोड़ा सा प्याज के लायक ही नमक ऐड करेंगे। और आलू मैश करे हैं, उसमें भी हम नमक डाले हैं। अब आलू डालकर हम अच्छी तरह चोखा को भूनेंगे। जब तक आलू थोड़ा लाल लाल हो जाए तब तक इन्हें भूनें। और लास्ट में हम एक चम्मच अचार का मसाला मिक्स कर देंगे। इस तरह हमारा आलू का चोखा भी तैयार है। अब हम आलू का भुंजिया बनाएँगे। उसके लिए भी हम सरसों तेल डालेंगे, थोड़ा सा जीरा, दो तीन हरी मिर्च। जब हरी मिर्च पक जाए तो इसमें कटे हुए आलू डाल देंगे और आलू डालकर लो फ्लेम में इसे भी हम ढक ढक कर भूनेंगे। इसमें भी हम नमक और हल्दी ऐड करेंगे और कोई मसाला ऐड नहीं करेंगे। ये पूरे खाने में गर्मियों का, गर्मी के हिसाब से बना रही हूँ। इस तरह आलू को बीच बीच में चलाकर इसे हम फ्राई कर लेंगे। देखिए हमारे आलू करारे हो गए हैं, अब इसे हम बंद कर लेंगे। आलू का भुंजिया बहुत ही क्रिस्पी बनता है। अब हम यहाँ पर रायता बनाएँगे। यहाँ मैं खीरे का रायता बना रही हूँ। खीरे को किस कर मैं उसका पानी निकाल ली हूँ। उसके साथ मैं थोड़ा सा बूंदी भी डाल रही हूँ। इसे हम दही में अच्छी तरह मिलाकर हम थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा डालकर मिलाएँगे।
यहाँ पर मैं पुदीना पत्ती का पाउडर रखी हूँ, उसे डाल रही हूँ। और थोड़ी सी मैं यहाँ पर धनिया पत्ती काट कर डाल दूँगी। और सबको अच्छी तरह मिलाएँ। यहाँ पर मैं थोड़ा सा काला नमक ऐड कर रही हूँ। इस तरह हमारा रायता तैयार है। हमारे यहाँ चावल भी तैयार हो गया है। इस तरह हमारी थाली पूरी तैयार है। आपको अगर ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।